जय हिंद दोस्तों। तो आज सुबह करीब तीन बजे का अप्रॉक्स bssc आयोग ने सर्जिकल स्ट्राइक करके रिजल्ट घोषित कर ही दिया। तो बहुत सारे स्टूडेंट उसमें सेलेक्ट हुए हैं, तो टेंशन मत लीजिए, सबको टाइपिंग में अगर टाइपिंग निकलता है तो आपका जॉब कंफर्म हो जाएगा। तो देखिए बहुत सारे स्टूडेंट ने ऐसा भी है जो कि जिनका अच्छा नंबर आ रहा है मगर वो कमेंट किए हुए थे मेरे यूट्यूब वीडियो पे, क्या उनका सिलेक्शन नहीं हो पाया है। अगर क्यों नहीं हो पाया है, चलिए देखते हैं ऐसे कितने स्टूडेंट हैं जिनका नंबर बहुत अच्छा आ रहा है फिर भी उनका सिलेक्शन नहीं हुआ है। तो बहुत सारे लड़के को डाउट हो रहा था कि मेरा इतना कम नंबर है तो इसका सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। देखिए अगर आप अच्छे से ओ एम आर भरे होंगे या जो भी बुकलेट है या अटेंडेंस शीट को सही तरीके से भरे होंगे तो आपका रिजल्ट कंफर्म आएगा। अगर कुछ ना कुछ गलती किए होंगे इस कारण, कारण से भी आपका रिजल्ट को रोका जा सकता है। देखिए कितने अच्छे अच्छे स्टूडेंट जिनका नंबर अच्छा आ रहा था मगर उनको रिजेक्ट कर दिया गया है। जैसे कि धर्मेंद्र कुमार लिख रहे हैं कि मेरा एक सौ छः नंबर आ रहा है फिर भी रिजल्ट नहीं हुआ है। और ये, ये भी बोल रहे हैं कि ओ एम आर में कोई फॉल्ट नहीं है। देखिए सर, ऐसा भी हो सकता है कि अगर आप ओ एम आर जमा किए हो उसके बाद अगर ओ एम आर में कोई गलती कर दिया हो, चाहे वो टीचर के द्वारा हुआ हो या ले, ले जाने वक्त यानी ट्रांसपोर्ट के समय भी कुछ भी ऐसा हो सकता है ओ एम आर के साथ, जिसके कारण कि आपका ओ एम आर रिजेक्ट हो गया होगा बाई चांस। देखिए नीतू कुमारी बोल रही है सर प्लीज़ कुछ हेल्प कीजिए, मेरा रिजल्ट नहीं आया है जबकि पेपर अच्छा गया था मेरा। देखिए क्वेश्चन तो आ ही गया था यूट्यूब पे, तो सबने मैच कर ही लिया होगा तब ऐसा कमेंट किया होगा, क्योंकि देखिए जिसका भी मिनिमम नंबर आ रहा है उनका भी सिलेक्शन हुआ है इसमें, क्योंकि बावन हज़ार अगर स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है तो इसमें समझिए कि सबसे मिनिमम जिनका नंबर आ रहा है तो उनका भी सिलेक्शन हुआ होगा। तो आगे पढ़ देखते हैं हम लोग। तो देखिए नीरज कुमार बोल रहे हैं कि मेरा एक सौ पाँच प्लस नंबर आ रहा था, रिजल्ट नहीं हुआ, क्या करूं सर बताएं। मैं इस जो आपको बताऊंगा सॉल्यूशन जो बताऊंगा वीडियो को अंत में बताऊंगा, तो कृपया वीडियो को अंत तक जरूर देखिए जो भी ऐसा कैंडिडेट हो। और देखिए बहुत सारा बहुत सारे लड़के हैं जो कि कमेंट कर रहे थे। देखिए ये राकेश बर्नवाल जो थे वो कमेंट किए हुए हैं कि मेरा रिजल्ट नहीं आया सर जबकि मेरा एक सौ पाँच प्लस था, बीसी से बिलोंग करता हूँ। देखिए बहुत ही अच्छा सर नंबर था आपका, इसमें मेरिट बन जाता नॉन टाइपिंग में। और उसके बाद देखिए चितरंजन शर्मा जी बोल रहे हैं कि मेरा रिजल्ट नहीं आया, मैं ई बी सी 95 प्लस इनका नंबर था। देखिए आगे चलते हैं, रवि सहनी जी बोल रहे हैं क्या सर मेरा एम बी सी से एक सौ है, नहीं हुआ, क्या करें। मैं बताऊंगा सॉल्यूशन वीडियो के अंत में, बस मैं इतना दिखा दिखाना चाहता हूँ कितने सारे स्टूडेंट हैं जिनका कि अच्छा नंबर आ रहा है फिर भी उनका सिलेक्शन नहीं हुआ है। देखिए उसके बाद है बलिराम कुमार जी कि मेरा पचासी नंबर एससी से है, रिजल्ट नहीं हुआ, तो कम से कम आपका जो है ये रिजल्ट में होना चाहिए था, नंबर भी आपका अच्छा आ रहा है।
आगे देख लेते हैं, श्वेता रानी जी लिखी हुई हैं कि सर मेरा 95 नंबर आ रहा है, रिजल्ट नहीं हुआ, कुछ हेल्प कीजिए सर। ओके, अगला देख लेते हैं हम लोग। एक अमन कुमार जी हैं, वो किए हुए थे कमेंट कि मेरा नहीं हुआ, 105 प्लस है, जनरल कैटेगरी से है, आ, किस कारण से रिजल्ट मेरा नहीं हुआ, जबकि इनका जो भरा हुआ था फॉर्म, ये बोल रहे कि मैंने सभी कुछ सही तरीके से भरा था ओएमआर को, चाहे वो अटेंडेंस सीट हो चाहे वो क्वेश्चन बुकलेट हो, सभी में इन्होंने सही तरीके से भरा, फिर भी इसका रिजल्ट नहीं हुआ। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। देखिए अजीत मेहता जी जो है कमेंट किए थे, मेरा सब कुछ सही था, ओएमआर भी सही से भरा हुआ था, 115 से देखिए कितना नम, अच्छा नंबर था इनका, 115 नंबर था, फिर भी रिजल्ट नहीं आया है मेरा। इतनी दुख वाली बात होगी कि इतना अच्छा नंबर ला के अगर वो रिजेक्ट हो जाते हैं किसी कारणवश, तो मतलब बहुत दुनिया का सबसे बड़ा अन्याय इन लोगों के साथ हो रहा है। देखिए एक है संजय कुमार है, तो सर मेरा 105 आ रहा है, फर्स्ट प्रेफरेंस पंचायत सचिव, तो शायद इनका शायद सिलेक्शन हो गया है, ये बस पूछ रहे हैं क्या मेरा अभी। देखिए सर अभी जो है मेरिट में कुछ नंबर 19-20 हो सकता है, अभी देखिए मेरिट का अभी कल्पना नहीं करेंगे, फिलहाल जो जिसको प्रॉब्लम अभी है उसका सॉल्यूशन के लिए ये वीडियो है। तो सबसे पहली बात, जिनका भी इस कारण से अगर नंबर, नंबर अच्छा आ रहा है, अगर उनका सिलेक्शन नहीं हुआ तो सबसे पहले आप एक काम कीजिए, आप जो है एक एप्लीकेशन लिखिए आयोग को कि मेरा इतना, मैंने इतना क्वेश्चन अटेम्प्ट किया और मेरा इतना नंबर आने की संभावना है, बट मेरा रिजल्ट जो है फाइनल लिस्ट में नहीं आया, इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप जो है एक बार दोबारा से मेरे ओ एम आर सीट को जांच करने की कृपा करें। क्योंकि देखिए आप एक एप्लीकेशन के थ्रू ही उसको हम्बल रिक्वेस्ट कर सकते हैं। आप उसके बाद अगर ये चीज़ नहीं माना जाएगा आपसे तो आप आरटीआई कल तक में आप आरटीआई लगा दीजिए उसमें। बस सबसे पहले एक काम कीजिए, आप एक एप्लीकेशन लिख कर दीजिए उनको, उसके बाद ही आप काम कीजिए। और आरटीआई कैसे करना है मैं कल तक आपको ज़रूर बताऊंगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।